दोस्तों, आज मैं आपके साथ बची हुई रोटी का ऐसा चटपटा, टेस्टी और kurkura nashta शेयर करने जा रही हूँ, जिसे आप बार-बार बनाना पसंद करेंगे। यह इतना ज़्यादा टेस्टी होता है कि आप जानबूझकर ज़्यादा रोटी बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने चार बासी रोटी लिया है। आप चाहे तो इसे ताज़ा रोटी से भी बना सकते हैं। अब इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे किसी चॉपिंग बोर्ड या प्लेट पर रखकर चाकू से इस तरीके से कट करेंगे। आप चाहे तो इसे इस तरीके से कैंची से भी कट कर सकते हैं। आपको कैंची या चाकू जिससे भी सुविधा पड़े उससे कट कर लीजिए। अब इन लच्छों को काटने के बाद हम इन्हें इस तरीके से अलग-अलग कर देंगे। इसके बाद इन्हें हम तोड़कर थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, क्योंकि ये लच्छे साइज में काफी लंबे हैं। इन्हें तोड़कर हमें एकदम छोटा भी नहीं करना है, बस इतने बड़े लच्छे हमें तैयार करने हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला डालने से यह नाश्ता काफी चटपटा बनता है। इसके बाद इसमें चार पाँच चम्मच पानी छिड़क कर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। यह मिक्स हो चुका है। अब इसमें चार बड़े चम्मच चावल का आटा डालेंगे और इसे भी मिक्स करेंगे ताकि यह लच्छों के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। आप चावल के आटे की जगह अरारोट या कॉर्नफ्लोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे नाश्ता काफी कुरकुरा बनता है। अब यह मिक्स हो चुका है, इसे साइड में रख देंगे। इसके बाद लेंगे उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ छोटे साइज के छह सात आलू लिए हैं और इसे कद्दूकस कर लेंगे। इसे हमें महीन कद्दूकस करना है। अगर आपका आलू बड़े साइज का है तो आप तीन से चार आलू ले सकते हैं। मैंने इन आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें डालेंगे दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च, एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक छोटा चम्मच कुटा हुआ अदरक लहसुन, एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, एक छोटा चम्मच पिज्जा मिक्स, स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा धनिया पत्ती। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें आप काली मिर्च पाउडर, चाट मसाला पाउडर या फिर गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैंने कुछ पनीर के पीसेस लिए हैं और साथ में मैंने दो टुकड़ा प्रोसेस चीज का भी ले लिया है। आप किसी एक का भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद अपने हाथों पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे और आलू के मिक्सर में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसे इस तरीके से गोल गोल घुमाते हुए चिपटा कर लेंगे। इसके बाद मैं एक पनीर का पीस ले रही हूँ। इस पनीर के पीस को आलू के मिक्सचर से अच्छे से इस तरीके से कवर कर देंगे। मैं इसे लंबा शेप दे रही हूँ, आप अपने पसंद का कोई भी शेप दे सकते हैं। सेम प्रोसेस हम चीज के साथ भी करेंगे। इसे भी आलू के बीच में रखकर अच्छे से कवर करेंगे। चीज वाला रोल भी अब रेडी है। इसी तरीके से सभी रोल्स को बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके बाद एक बाउल में लेंगे चार बड़े चम्मच मैदा और उसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। अब नमक और मैदे को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद इसमें पानी डालेंगे और इसका एक पतला घोल तैयार करेंगे। पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। अगर एक साथ पानी डालेंगे तो घोल में गुठलियां पड़ जाएंगी।
अब हमारा घोल तैयार है। हमें इतना पतला घोल बनाकर तैयार करना है। अब एक आलू का रोल लेंगे और इसे मैदे के घोल में इस तरीके से डालकर चारों तरफ से कवर कर देंगे। इसके बाद इसे हम रोटी के लच्छों में डाल देंगे। इसके बाद इसके ऊपर रोटी के इन लच्छों को डालकर इसे चारों तरफ से अच्छे से कवर कर देंगे। फिर इसे अपने हथेलियों के बीच में दबाते हुए इस तरीके से अच्छे से रोल करेंगे और जो एक्स्ट्रा लच्छे हैं उन्हें हम निकाल देंगे। ये देखिए, ये मैदे के घोल के साथ अच्छे से चिपक जाते हैं। इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को तैयार कर लेंगे। अब एक पैन में तेल गरम करेंगे और उसमें इस नाश्ते को एक एक करके डाल देंगे। कढ़ाई में जितनी जगह हो आप उतने नाश्ते को डाल सकते हैं। इस नाश्ते को हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। जब यह एक साइड से पक जाए तो हम इन्हें पलट देंगे। इस नाश्ते को हमें गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई करना है। इस पर हमने चावल के आटे से कोटिंग की है, इस वजह से यह नाश्ता बहुत ही कुरकुरा बनता है। आप देख सकते हैं कि इस नाश्ते में गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है और इसका ऊपरी लेयर भी काफी कुरकुरा हो चुका है। अब हम इसे तेल से बाहर निकाल देंगे और इसी तरीके से बाकी के नाश्ते को भी तल लेंगे। इसे आप छोटी मोटी पार्टी या फिर किसी गेस्ट के आने पर बना सकते हैं। कोई भी इस बात का यकीन नहीं करेगा कि ये आपने बची हुई रोटी से बनाया है। ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.